Hello students, myself Sunil Kumar Sharma, SNS physics faculty, Reliable Institute Kota. मैं आज आपके सामने सेकेंड सितंबर के इवनिंग शिफ्ट का जेईई मेन का पेपर डिस्कस करने जा रहा हूं। ठीक है, तो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, जैसा कि आपको दिख रहा है, एक रीजन है एल लेंथ का, जहां पर एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है। उस मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू है वो है पॉइंट थ्री टी। डायरेक्शन फिगर में दिखाई गई है। जिस वेलोसिटी से वो इंटर कर रहा है, ध्यान से देखें v, उसकी वैल्यू दे रखी है four into ten the power five metre per second. ठीक है, एंगल सिक्सटी डिग्री दे रखा है। Proton completes ten revolution by the time it cross the region. तो हमें निकालना है एल की वैल्यू कितनी है। मास ऑफ प्रोटॉन पता है, प्रोटॉन का मास हमें दे रखा है कितना, one point six seven into ten the power minus twenty seven K G, और चार्ज दे रखा है, ठीक है ना, Q हम कहेंगे इसको। तो जो Q की वैल्यू है वो हम जानते हैं वैसे तो one point six into ten the power minus sixteen coulomb, A minus nineteen coulomb. अब ध्यान से देखना, पार्टिकल जब इंटर करेगा रीजन में, मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, इस V के दो कंपोनेंट करेंगे, एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में आएगा जो हो जाएगा V cos sixty, ठीक है, और एक कंपोनेंट ऊपर की तरफ होगा। इस वाले कंपोनेंट से मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है और ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में है। हेलिकल मोशन होगा और उस हेलिकल मोशन में हमें दस चक्कर काटने के बाद कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, यानी एल डिस्टेंस, वो निकालना है। तो पहले तो टाइम पीरियड कितना होता है, टी बराबर हम जानते हैं two pi m upon Q B, mass of proton, ये टी होता है। दस चक्कर काट रहा है, इसका मतलब है जो टोटल टाइम लगेगा वो हो जाएगा टेन इंटू टी। अब ध्यान से सुनना, इस टी टाइम में पार्टिकल हॉरिजॉन्टल मतलब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में कितना मूव करेगा, वो होता है L बराबर यहां हो जाएगा v cos sixty, यानी कि v by two into time ten t, t का मतलब है two pi m p upon Q V. अब मुझे एम पी, बी और क्यू की वैल्यू पुट करनी है जो ऊपर लिखी हुई है, क्वेश्चन में भी लिखी थी। सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा point four three nine value put करने के बाद मीटर, यानी कि इसे हम क्या लिख देंगे, लगभग पॉइंट फोर फोर मीटर, मीन्स अपना आंसर हो जाएगा थ्री। ठीक है, तो देख रहे हैं बहुत आसान क्वेश्चन है, नोट कर लें।
क्वेश्चन नंबर टू में डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दे रखा है सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए, ठीक है ना, और फिर कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, पता लगाना है कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। ध्यान से देखना, पहले स्टेटमेंट पूछा गया फोर्स इज जीरो, तो फोर्स कहां पर जीरो होता है? हम जानते हैं force F is equal to अगर हम लिखते हैं तो ऐसे होता है minus m omega square x, यानी जब x जीरो होगा तभी फोर्स जीरो होगा, तो x जीरो होने पर फोर्स जीरो होता है। अब x जीरो कहां पर है, ध्यान से देखो कौन कौन से टाइम है जहां पर x जीरो है। तो जो फिगर है उससे समझ में आ रहा है कि t बाय फोर एक टाइम है जहां पर x जीरो है, और दूसरा थ्री टी बाय फोर है जहां पर x जीरो है, ध्यान से देखें डिस्प्लेसमेंट टाइम का ग्राफ था, और फाइव टी बाय फोर है। ये तीन टाइम है जिन टाइम पर x की वैल्यू जीरो है, यानी फोर्स की वैल्यू जीरो है। ठीक है, तो इन्होंने पहला वाला आंसर दिया है t बराबर थ्री टी बाय फोर, यानी स्टेटमेंट ए सही है। एक्सेलरेशन इज मैक्सिमम, मैक्सिमम का मतलब ओमेगा स्क्वायर एक्स, यानी कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट का मतलब है जो x की जो वैल्यू है ना वो क्या हो जाए, प्लस ए और माइनस ए, यानी पार्टिकल अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पर हो। तो अगर पार्टिकल अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पर होगा तो कब है पार्टिकल अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पर, ये हमें चेक करना है। ध्यान से देखो, एक तो t बराबर जीरो पर पार्टिकल अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पर है, डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है, ठीक है। फिर पार्टिकल t बाय टू पर, यानी टू टी बाय फोर इस पर एक्सट्रीम पोजीशन पर है, और टाइम t पर भी एक्सट्रीम पोजीशन पर है। तो कौन कौन से टाइम है जब पार्टिकल अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पर है, ध्यान से देख रहे हैं t बराबर जीरो पर, और दूसरा t बाय टू पर, फिर ध्यान से देखेंगे तीसरा टाइम t पर। तो मैक्सिमम वेलोसिटी हमें पता है, मैक्सिमम एक्सेलरेशन के बारे में बात करनी है, तो acceleration is maximum at t is equal to t, बिल्कुल सही बात है, टाइम t पर एक्सेलरेशन मैक्सिमम है, यानी कि पहले वाले में हमने देखा ए ऑप्शन करेक्ट है, दूसरे वाले में बी जो स्टेटमेंट है वो भी करेक्ट है। स्पीड इज मैक्सिमम, स्पीड कहां पर मैक्सिमम होती है, जब पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन पर होता है, ठीक है ना। मीन पोजीशन का मतलब x बराबर जीरो पर, इसका मतलब जहां पर फोर्स जीरो होता है उन्हीं इंटर मतलब उन्हीं टाइम पर वेलोसिटी भी मैक्सिमम होती है, स्पीड इज मैक्सिमम। तो t बराबर t बाय फोर, बिल्कुल सही बात है, ये जो टाइम है t बाय फोर, यहां पर स्पीड मैक्सिमम है। फिर इन्होंने कहा है potential energy is equal to kinetic energy. Kinetic energy और पोटेंशियल एनर्जी दोनों बराबर होती हैं, कहां पर, जब इन दोनों को बराबर करते हैं और x की वैल्यू निकालते हैं तो याद करो x बराबर कुछ a बाय रूट टू आता है, ठीक ना, plus minus a by root two दोनों जगह, ठीक है ना। तो अगर x की value plus minus a by root two है, अब चेक करो इन्होंने कब पूछा है, at t equal to T by two, T by two पर तो x की वैल्यू कितनी दे रखी है, माइनस ए। इसका मतलब है डी ऑप्शन सही नहीं होगा। तो हमारे पास ए सही है, बी सही है, स्पीड वाला ऑप्शन सी जो था वो भी सही था क्योंकि टी बराबर टी बाई फोर पर स्पीड को मैक्सिमम कहा जा रहा है, डी गलत है। और इन तीनों ऑप्शन के करस्पॉन्डिंग जो ऑप्शन है वो है फोर, ए बी सी, यानी कि correct answer is four. Question number third पे आते हैं, ध्यान से देखें, यहां पर मुझे मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन निकालनी है। तो जो भी लूप दिख रहा है हमें उसे हम दो लूप का कॉम्बिनेशन मान सकते हैं, एक एक्स वाई प्लेन पर, यानी बीच में जो ए डी है ना, ध्यान से देखो ए डी में दो वायर मान लो, डायरेक्शन करंट की अपोजिट मान लो, तो एक लूप हो जाएगा एक्स वाई प्लेन पर A B C D A, और दूसरा वाला लूप हो जाएगा एक्स जेड प्लेन पर, गौर से देखो A F E D A, ठीक है, दोनों के मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट लिखने हैं। तो पहले मैं अगर A B C D A का मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट लिखूं, करंट देख रहे हैं ऐसे है, ऊपर की तरफ आएगा, तो अगर ऊपर की तरफ आ रहा है, गौर से देखो, तो जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है उसका एम वन बराबर वो कितना हो जाएगा, ए बी, ये मैग्नीट्यूड आई करंट हो गई, डायरेक्शन हो जाएगा के कैप एम वन, ठीक है ना। ये जो एक्स जेड प्लेन पर लूप है, एक्स जेड प्लेन पर जो लूप है, ठीक है ना, ओ सॉरी एक्स वाई प्लेन पर जो लूप है उसका मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, डायरेक्शन कैसी आएगी, के, पहले वाले के लिए। दूसरा जो एक्स जेड प्लेन पर है, ध्यान से देखें वो जेड से एक्स की तरफ ऐसे, तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट आ जाएगा हमारा जे डायरेक्शन में। वैल्यू कितनी होगी, गौर से देखो एम टू बराबर क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पर, ए बी आई, और यहाँ डायरेक्शन आ गई जे कैप। ये वाला कौन सा है, एक्स जेड प्लेन पर जो लूप है उसका मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट एम टू। तो एक के डायरेक्शन में है और एक जे डायरेक्शन में है, ठीक है ना। Net magnetic dipole moment M vector होता है, हम जानते हैं, क्या लिख दोगे, एम वन वेक्टर और प्लस यहाँ पर एम टू वेक्टर। सॉल्व करके जब वैल्यू निकालोगे कितना मिलेगा मुझे, ए बी आई कॉमन लिया हम लोगों ने, और यहाँ क्या मिलेगा, K cap plus J cap या J cap plus K cap, ठीक है। मैग्नीट्यूड निकालना है इस वेक्टर का, एम वेक्टर का, और डायरेक्शन अलग से बतानी है। तो अगर मैं इसका मैग्नीट्यूड निकालूं तो वही तो है एक्स जे कैप, मतलब something J cap plus something K cap. तो अगर मैं इसका मैग्नीट्यूड निकालूंगा तो उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, एम वेक्टर का मैग्नीट्यूड। जैसे हम मैग्नीट्यूड निकालेंगे, ध्यान से देखें, वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ए बी आई और अंडर रूट टू।
ठीक है ना। और अगर मुझे डायरेक्शन चाहिए तो डायरेक्शन का मतलब है इस वेक्टर का यूनिट वेक्टर निकाल लो अलग से, तो क्या मिलेगा, K cap plus J cap divide upon root two, unit vector. ये यूनिट वेक्टर आ गया, ध्यान से देखें, मैग्नीट्यूड से हम लोगों ने डिवाइड कर दिया। तो overall A B I root two, ठीक है ना, और डायरेक्शन होगी J cap plus K cap upon root two, means अपना आंसर वन हो जाएगा। ठीक है, तो नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फोर पोटेंशियोमीटर का है, ध्यान से देखें, पोटेंशियोमीटर वायर है, पी क्यू वन मीटर लेंथ है, ठीक है। सेल जो लगा हुआ है स्टैंडर्ड सेल ई वन, दूसरा सेल ई टू जिसका ई एम एफ दिया हुआ है कितना, ध्यान से देखोगे ई टू बराबर वन पॉइंट जीरो टू वोल्ट है ना, is connected with resistance R and switch. With switch S open, null point is obtained at a distance 49 centimetre from Q. Q से दे रखा है, जबकि मुझे तो नल पॉइंट P से लेना होता है। तो अगर नल पॉइंट P से लेना है तो इसका मतलब है जो L है वो बराबर आ जाएगा हमारे पास एक मीटर यानी 100 सेंटीमीटर माइनस 49, 51 सेंटीमीटर। ये नल पॉइंट कहां से, फ्रॉम P। और फिर बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्मूला हम जानते हैं, जो भी E2 है वो बराबर क्या होता है, K इंटू एल, जहां K क्या होता है, पोटेंशियल ग्रेडियंट। ठीक है, E2 दिया हुआ है और हमें क्या निकालना है, potential gradient of potentiometer wire, यानी K निकालना है, बराबर E2 कितना है 1.02 डिवाइड अपॉन नीचे कितना आ जाएगा 51 सेंटीमीटर। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 0.02 वोल्ट पर सेंटीमीटर, मींस ऑप्शन वन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पांच हीट इंजन का क्वेश्चन है, जिसमें Q की वैल्यू दे रखी है, ठीक है ना, और हमें निकालना है इफिशियंसी, कितना है, ईटा इफिशियंसी 50 परसेंट। ठीक है, तो सिंपल फॉर्मूला होता है ईटा इज इक्वल टू जो वर्क डन होता है साइक्लिक प्रोसेस में, ठीक है ना, डिवाइड अपॉन क्यू इन, यानी जो हीट हम सप्लाई करते हैं, हीट सप्लाइड। अब वर्क डन निकालना होता है तो हम जानते हैं Q one plus Q two plus Q three plus Q four, ठीक है, डिवाइड अपॉन सिर्फ क्यू पॉजिटिव, जो एनर्जी देते हैं, सिस्टम जो एनर्जी रिजेक्ट करता है उससे मतलब नहीं है। और साइक्लिक प्रोसेस है, हम जानते हैं डेल्टा यू की वैल्यू जीरो होती है। तो जब वर्क डन निकालेंगे तो सारे क्यू लिख दो यहाँ पर, वन नाइन वन फाइव, गौर से देखें, माइनस फोर्टी, ठीक है ना, फिर plus one twenty five minus Q divide upon अब जो क्यू इन है यानी जो पॉजिटिव वैल्यू है केवल लिखनी है वन नाइन वन फाइव और प्लस कितना वन ट्वेंटी फाइव, सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू, ठीक है। ईटा कितना है fifty percent means one by two. अब इसी को सॉल्व करना है और सॉल्व करके हमें क्या निकालना है, क्यू की वैल्यू। तो ये बराबर कितना हो जाएगा, अगर थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो ध्यान से देखेंगे दो हज़ार, two thousand minus Q divide upon नीचे आ जाएगा टू जीरो फोर जीरो, और इसी को सॉल्व करके जब क्यू निकालेंगे तो आएगा nine eighty, nine hundred eighty joule, ठीक है ना। तो ये क्यू की वैल्यू निकल आएगी, यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा three. Question number six, Young's double slit experiment का क्वेश्चन है। इसमें सिक्सटीन फ्रिंजेस हैं जो एक सर्टेन सेगमेंट में स्क्रीन पर मिलती हैं जब हम वेवलेंथ यूज करते हैं सेवन हंड्रेड नैनोमीटर, ठीक है ना। लैम्डा वन जब हमने कितना यूज किया सेवन हंड्रेड नैनोमीटर, तो हमें सिक्सटीन फ्रिंजेस मिलती हैं एक पर्टिकुलर रीजन में। मान लो स्क्रीन पर एल रीजन है और एल रीजन में मुझे एन फ्रिंजेस मिलती हैं, तो हम क्या लिखते हैं, एल बराबर एन फ्रिंजेस, और एक फ्रिंज की जो विड्थ होती है वो बीटा होती है, तो एल बराबर एन बीटा, है ना। ध्यान से देखना, एन बीटा का मतलब होता है lambda capital D by small D. अब क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है जब वेवलेंथ यानी लैम्डा टू हमने फोर हंड्रेड नैनोमीटर कर दी तो नंबर ऑफ फ्रिंजेस कितनी मिलेंगी, यानी पहले जो फ्रिंजेस हैं वो सिक्सटीन हैं, बाद में कितनी होंगी उसी रीजन में, उसी सेगमेंट में, यही क्वेश्चन है। इसका मतलब ध्यान से देखें, डी और डी वो तो अरेंजमेंट के लिए है, लैम्डा बदल रहे हैं तो एन बदल रहा है उस गिवन रीजन के लिए। तो हम क्या लिखेंगे, एन वन लैम्डा वन बराबर एन टू लैम्डा टू, ठीक है। एन वन दे रखा है, कितना दे रखा है गौर से देखो, सिक्सटीन इंटू सेवन हंड्रेड नैनोमीटर दे रखा है क्वेश्चन में, बराबर N two into four hundred nanometre, same unit है, इसलिए सॉल्व करके हम एन टू निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट। मतलब अब उसी रीजन में अगर मैंने वेवलेंथ फोर हंड्रेड नैनोमीटर यूज की तो मुझे ट्वेंटी एट फ्रिंजेस मिलेंगी, number of fringes observe in same segment, ठीक है। तो अपना आंसर हो जाएगा वन। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। इसमें है in a hydrogen atom electron makes a transition from n plus one level to nth level, ठीक है। और हमें निकालना है फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन एमिटेड। तो ध्यान से देखना, हाइड्रोजन एटम के लिए जो एनर्जी है एनथ स्टेट में वो कितनी होती है, minus E naught upon N square, जहां ई नॉट क्या है, ionization energy, means ground state में जो एनर्जी होती है उसमें माइनस कर दोगे तो ई नॉट आ जाता है, वही माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स याद आ रहा है, अपॉन एन स्क्वायर, जेड बराबर वन हाइड्रोजन एटम है। तो ध्यान से देखना, अब अगर एन प्लस वन से एन में आ रहे हैं तो उन दोनों लेवल के एनर्जी का डिफरेंस लिख लोगे, delta E N plus one से वन में, तो इसका मतलब हम कैसे लिखेंगे, माइनस यहाँ आ जाएगा हमारे पास E naught upon N plus one का स्क्वायर, हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट में आ रहे हैं, माइनस कितना, E naught upon N square. E naught अगर मैं कॉमन ले लूँ यहीं पर, ध्यान से देखो, ई नॉट ऐसे करके, तो ये आ जाएगा one upon N square minus one upon N plus one का होल स्क्वायर। यहाँ पर भी एन कॉमन लोगे तो एन स्क्वायर बाहर आ जाएगा और अंदर हो जाएगा one plus one upon N का स्क्वायर। ध्यान से देखो, अब इसी को सॉल्व करना है तो कुछ ऐसे लिखेंगे, ई नॉट ऐसे लिखा रहने दो, one upon N square minus नीचे क्या है वन अपॉन एन स्क्वायर, इसको ऊपर ले जाओगे तो ये मिलेगा one plus one upon N to the power minus two. अब इसे हम बाइनोमियल थ्योरम से एक्सपेंड करके वन अपॉन एन के जो हायर पावर कंटेनिंग टर्म है उन्हें नेग्लेक्ट कर देंगे, ठीक है ना। तो कितना आ जाएगा one minus two by N. तो जब one minus two by N आएगा और इसको खोलोगे तो one upon N square minus one upon N square पहला टर्म गायब हो जाएगा, और फिर वन अपॉन एन स्क्वायर ये माइनस और ये वाला जो अंदर माइनस है उसको सॉल्व करोगे तो ये जो वैल्यू है वो आ जाएगी हमारे पास कितना, ई नॉट और ऊपर मिलेगा मुझे कितना टू, और एन और एन स्क्वायर को मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा एन क्यूब। अभी जो डेल्टा ई लिखा हुआ है ये किसके बराबर होता है, एच न्यू, यहाँ न्यू होती है फ्रिक्वेंसी ऑफ एमिटेड रेडिएशन। इसका मतलब है जो भी न्यू है that is proportional to one upon N cube. तो न्यू की वैल्यू वन अपॉन एन क्यूब के प्रोपोर्शनल है, यानी कि अपना आंसर हो जाएगा टू। क्वेश्चन नंबर एट, ये डिजिटल सर्किट यानी लॉजिक गेट का क्वेश्चन है। ध्यान से देखें, जो भी फिगर बनाया है उसको मैंने रिस्ट्रक्चरिंग कर दिया, दोबारा बना दिया केवल, और फिर हमें इसकी ट्रुथ टेबल बनानी है, बस वही आंसर हो जाएगा। तो इन्होंने ए और बी जो इनपुट है ना, ए और बी, उनकी वैल्यूज दे रखी हैं। गौर से देखो, one comma zero, zero comma zero, तो one comma zero, zero comma zero, one one zero one, ठीक है। अब यहाँ देखें ये नैंड गेट, फिर इसको देखोगे और, ठीक है ना, यहाँ ये नॉर, ठीक है, ये एंड। इसका मतलब है जो इनपुट है, ध्यान से देखो ए और ये वाला बी, इसका मतलब है नैंड गेट के लिए हमें पी निकालना है। पी क्या हो जाएगा, ऑब्वियस है ए बी बार। ए और बी के इनपुट पता है, उससे हम ए बी के आउटपुट निकाल लेंगे, ए बी बार के, यानी कि पी की वैल्यू पता चल जाएगी मुझे। जो पी है वो इसके लिए इनपुट हो जाएगा। अब ध्यान से देखना, बिल्कुल सेम वैसे ही इस वाले के लिए और के लिए ए बी इनपुट के लिए मैं क्यू निकाल लूंगा आउटपुट, और फिर अपने इस एंड के लिए पी और क्यू, देख रहे हैं ये क्यू और ये वाला जो पी है वो इनपुट हो जाएंगे, तो पी क्यू। तो पहले क्या निकाला हमने, पी और क्यू, ठीक है, उनकी ट्रुथ टेबल तो मैं याद है, उनको यूज करोगे और ए बी बार यानी पी की वैल्यूज निकाल ली, फिर Q A plus B solve करके सारी वैल्यूज हमें पता होती हैं। फिर इस वाले नॉर के लिए पी और आर इनपुट है, तो पी और आर, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के ये जो आर है ये इस पी और क्यू का कॉम्बिनेशन है, नैंड गेट है तो आर बराबर पी क्यू, ठीक है, वैल्यू पुट की, फिर जेड पी प्लस आर। अगर बहुत ध्यान से देखोगे ना तो आउटपुट जो भी आ रहा है यहाँ पर वो कितना आ जाएगा, ए बी के बराबर। देख रहे हैं Z is equal to A B, वही ट्रुथ टेबल बनेगी। अगर मैं ए और बी और जेड को देखूं तो देख रहे हैं one zero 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 one one zero one, तो उसके करस्पॉन्डिंग क्या मिल रहा है मुझे, जीरो जीरो जीरो, यानी वन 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 है, बाकी सब जीरो है, ठीक है ना। तो जेड क्या आ गया, ए प्लस बी के बराबर। अगर ए और बी के फॉर्म में हम इसको चेक करें तो सिंपल क्वेश्चन है, यानी सिंपली अगर मुझे सारे गेट के लिए उनके ट्रुथ टेबल पता है, इनपुट के करस्पॉन्डिंग उनके आउटपुट पता है, तो इस क्वेश्चन को बड़ी आसानी से हम सॉल्व कर लेंगे। चेक कर लेना एक बार, जो भी कैलकुलेशन मिस्टेक, प्रिंटिंग एरर वो लेनी देनी है ना, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें कहा जा रहा है कि momentum, area and time are taken to be fundamental quantities, then dimensional formula for energy. Energy का डायमेंशनल फार्मूला लिखना है, देखना ना। तो अगर एनर्जी का मुझे डायमेंशनल फार्मूला लिखना है तो हमने मान लिया E is equal to, dimension की बात कर रहे हैं तो मोमेंटम की पावर x, ठीक है, area A to the power हमने मान ली कितना y, और तीसरी टर्म है time T to the power C, इनकी डायमेंशन मुझे लिखनी है, ठीक है। अब जरा डायमेंशन की बात करें तो मोमेंटम मतलब मास इंटू वेलोसिटी, अगर यहाँ पर लिखेंगे तो क्या मिलेगा मुझे, M L T minus one, ठीक है, और पावर कितनी हो गई एक्स, एरिया मतलब एल स्क्वायर, पावर वाई, और टाइम यानी टी पावर क्या लिखेंगे एक्स वाई यहाँ जेड, ठीक है, जेड।
यहाँ पर एनर्जी की अगर हम बात करें तो एनर्जी का जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो होता है M L square T minus two, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अगर यहाँ पर मैं पावर को कलेक्ट कर लूँ तो पहले m को एक साथ लिख लो, तो यहाँ मिलेगा m कितना आ गया x प्लस, मतलब m बस एक ही जगह है तो m to the power x आ जाएगा। फिर ऐसे ही l की बात करें कितना मिलेगा x प्लस टू वाई, और फिर टाइम की अगर हम बात करें तो कितना आ जाएगा हमारे पास माइनस एक्स प्लस जेड। अब ध्यान से देखना, पहले हम लोगों ने p to the power x, e to the power y, t to the power z लिख दिया, फिर डायमेंशनली सॉल्व करके x, y और z में रिलेशन निकाल लेंगे। तो ध्यान से देखो, अगर कंपेयर करोगे तो कितना मिलेगा x बराबर वन, देख रहे हैं। फिर यहाँ पर x प्लस टू वाई बराबर टू और माइनस एक्स प्लस जेड बराबर माइनस टू, यानी इन तीन इक्वेशंस को हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, और सॉल्व करके x, y और z की वैल्यू निकाल लेंगे। तो जब हम सॉल्व करके x, y और z की वैल्यू निकालेंगे तो x बराबर वन आ गया है, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, ध्यान से देखो यहाँ पर वन रखोगे तो ये आ जाएगा हमारे पास टू माइनस वन यानी कि वन बाय टू, और अगर y की वैल्यू वन बाय टू आ गई है, ध्यान से देखो, तो z की वैल्यू निकाल लेंगे तो z बराबर कितना आ जाएगा माइनस वन। इसका मतलब है जो डायमेंशनल फार्मूला है अगर उसे चेक करोगे, ठीक है ना, तो बस x y z की वैल्यू पुट कर दो। तो जैसे ही x y z की वैल्यू पुट करेंगे हमें क्या मिलेगा, E का जो डायमेंशनल फार्मूला है वो p x कितना है वन और y कितना है वन बाई टू, तो p a to the power कितना वन बाई टू और z to the power eight और यहाँ पे t, t to the power कितना है z और z है माइनस वन। अब अगर मैं ऑप्शन चेक करूं, ध्यान से देखें तो हमें क्या मिल जाएगा, p a to the power one by two t to the power minus one, यानी कि क्वेश्चन ऑप्शन नंबर टू हमारा सही हो जाएगा इस क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, डायमेंशन पर बेस्ड, यानी कि डायमेंशन के क्वेश्चन अक्सर करके आते हैं, तो थोड़ी सी इसकी प्रैक्टिस करने की रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना, जिससे हम सही से अपने आंसर तक पहुंच जाएं। कोई मुश्किल बात नहीं है, लेकिन सॉल्व तो करना ही पड़ता है। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर टेन, ये कैपिलरी ट्यूब का क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसमें कैपिलरी ट्यूब की रेडियस पता है, ध्यान से देखें, सरफेस टेंशन पता है, डेंसिटी पता है, और जो लिक्विड ऊपर जा रहा है ना उसकी हाइट निकालनी है। क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है, it is observe that two tangents drawn from liquid glass interface Opposite sides of the capillary make an angle 60 degree with each other, ठीक है ना। तो ध्यान से देखें कुछ इस तरह से, जैसे मान लो ये कैपिलरी ट्यूब में बनाऊं और इसमें लिक्विड एक पर्टिकुलर हाइट तक है, तो ये जो रेडियस ऑफ मेनिस्कस है ना, हमने मान लिया आर है, यहाँ पर जो लिक्विड है इंटरफेस एक टेंजेंट ड्रॉ किया ऐसे करके, इधर एक टेंजेंट ड्रॉ किया अंदर की तरफ, और इनके बीच का जो एंगल है ये वाला एंगल कितना दे रखा है 60 डिग्री। अगर ये एंगल 60 डिग्री है, ध्यान से देखना, तो ड्यू टू सिमेट्री अगर मैं ऐसे करके एक लाइन बनाऊं तो ये वाला एंगल 30 हो जाएगा, तो ये एंगल कितना हो जाएगा 30, ठीक है। अब गौर से देखना, रेडियस ऑफ मेनिस्कस मैंने कितनी मान ली इस वाली सरफेस की आर, तो अगर रेडियस ऑफ मेनिस्कस आर है ऐसे करके ये हो गया आर, यहाँ पर ये वाला एंगल कितना हो गया 90, ठीक है ना। इसको अगर इससे ऐसे मिला दूं मैं इस तरह से, तो ये एंगल 30 है, पूरा ये वाला एंगल जो था ये कितना आ जाएगा 60। तो अगर ये एंगल 60 है और पूरा 90 है तो ये वाला आ जाएगा हमारे पास 30। ये आर है रेडियस ऑफ ट्यूब, और रेडियस ऑफ मेनिस्कस कितनी है कैपिटल आर, इस वाले पोर्शन का जो सेंटर है वो यहाँ पर है। तो अगर मैं यहाँ से कॉस 30 लिखूंगा तो मुझे कितना मिलेगा आर बाय कैपिटल आर, ठीक है ना, ये बेस हो गया। अब ध्यान से देखना, इससे आर निकल आएगा और फिर जो एच होता है ये बराबर कितना होता है two T upon rho g R. R क्या है रेडियस ऑफ मेनिस्कस। सारी वैल्यूज पुट कर दो, सरफेस टेंशन की, रो की, जी की, आर की, और सॉल्व कर लो, फिर एच निकाल लो। तो अगर मैं सारी वैल्यू पुट करूंगा, ध्यान से देखो, तो टू टी की वैल्यू पुट कर दूंगा पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है ना, डिवाइड अपॉन रो कुछ दे रखा है सिक्स सिक्स सेवन, ठीक है ना, इंटू जी टेन, ठीक है। फिर रेडियस ऑफ मेनिस्कस की वैल्यू अगर पुट कर दूंगा तो यहाँ पर ध्यान से देखें जो कैलकुलेशन जो दी हुई है one point point one five millimetre है, तो कितना आ जाएगा हमारे पास point one five into ten the power minus three, ठीक है, ये स्मॉल आर की वैल्यू। तो अगर मैं आर की वैल्यू पुट करूंगा तो क्या मिलेगा मुझे small r by cos thirty, और कॉस थर्टी का मतलब टू इंटू यहाँ हो जाएगा root three, root three by two होता है तो टू सॉल्व कर लिया हम लोगों ने। और जब इसको सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखें, तो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास पॉइंट जीरो एट सेवन मीटर, यानी कि आंसर अगर चेक करोगे तो आ जाएगा हमारे पास ऑप्शन थर्ड। कुल मिलाकर के हमने कुछ नया नहीं किया, सिर्फ रेडियस ऑफ मेनिस्कस निकाल ली, कॉस थर्टी बराबर R by capital R, small r पता है, फिर एच बराबर क्या होता है two T upon rho g R, जहां आर रेडियस ऑफ मेनिस्कस है, इसी की वैल्यू पुट कर दी आर की, तो आर बाय कॉस थर्टी हो जाएगा, ठीक है।
सॉल्व करके आंसर तक पहुंच जाएंगे। थ्री नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर इलेवन में height h at which weight of the body will be same as that at same depth h from the surface of the earth. यानी सरफेस से h हाइट पर जो g है और सरफेस से h डेप्थ पर जो g है, दोनों की वैल्यू सेम है, तो फिर h कितना है in the terms of r, यही बताना है। सिंपल, g अगर h हाइट पर निकालते हैं कितना आता है, गौर से देखना, g upon one plus h upon r, इसका होल स्क्वायर कर दो। ये h हाइट पर, सरफेस से h हाइट पर g की वैल्यू होती है, ठीक है ना, g upon one plus h upon r का होल स्क्वायर। और अगर मैं सरफेस से g डेप्थ पर जाऊं तो g one minus h upon r, g g गायब हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, सॉल्व करोगे और h की वैल्यू निकाल लोगे। कैलकुलेशन करनी पड़ेगी थोड़ी सी, तो h की वैल्यू आती है under root five minus one into r by two, ठीक है। इसका मतलब है अपना जो आंसर है वो हो जाएगा हमारे पास वन। अब कैलकुलेशन करनी है, मल्टीप्लाई करोगे, सॉल्व करके h की वैल्यू निकाल लोगे, ठीक है। तो आसान क्वेश्चन है, direct formula based. Question number twelve में ध्यान से देखें, आइडियल गैस है, कंटेनर है, क्लोज्ड कंटेनर, उसे धीमे धीमे गर्म किया जा रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, तो कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं जिसमें मीन फ्री पाथ और मीन कोलिजन टाइम उनके बारे में पूछा गया है। तो पहले हमें mean free path lambda is equal to, एक फॉर्मूला होता है, याद करो कितना, v upon under root two pi d square n, जहां v वॉल्यूम है और n है number of molecules. Basically under root two pi d square small n यानी number of molecules per unit volume होता है। तो अगर v वॉल्यूम है और n total number of molecules हैं तो n अपॉन v। अब ध्यान से देखना, टेम्परेचर अगर हम बढ़ा रहे हैं, वॉल्यूम में तो कोई चेंज नहीं आएगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जितने हैं उतने ही रहेंगे, तो ओवरऑल लैम्डा पर कोई चेंज नहीं आता। तो लैम्डा जो होता है ना रिमेन्स अनचेंज्ड, ये वैसे ही रहता है, इसमें कोई चेंज नहीं आता। तो mean free path remains unchanged. अब ध्यान से सुनना, अगर मुझे निकालना है टाइम, ठीक है, तो अगर एवरेज कोलिजन टाइम निकालना है तो ये क्या होगा, mean free path divide upon average speed. अब जो भी एवरेज स्पीड है वी एवरेज, ये क्या होती है, proportional to temperature under root T, ठीक है ना, स्क्वायर रूट। इसका मतलब हो गया कि जो भी टाइम है एवरेज टाइम, वो क्या हो जाएगा, proportional to one upon under root T, यानी टेम्परेचर बढ़ाने पर एवरेज टाइम क्या होगा, घटेगा, डिक्रीजेस, तो टाइम कम हो रहा होगा। तो अब अगर हमें ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं तो बी हो जाएगा mean collision time between the molecules decreases, और सी यानी mean free path remains unchanged. इसका मतलब है अपना आंसर आ जाएगा फोर।
ठीक है, तो आसान क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर 13 में ध्यान से देखें, charge Q is distributed over two concentric conducting thin spherical shells, radius R and capital R है। ठीक है, अब ध्यान से देखना, पोटेंशियल निकालना है सेंटर पे और सरफेस चार्ज डेंसिटी कैसी है दोनों सेल की सेम। तो मान लो अंदर वाले जो स्फीयर है उस पर चार्ज Q1 है और बाहर वाले पर चार्ज Q2 है। तो अगर अंदर वाले पे चार्ज हमने Q1 माना तो Q1 की वैल्यू कैसे निकालोगे, sigma into four pi R square. बाहर वाले पे चार्ज Q2 है तो Q2 बराबर कितना हो जाएगा, सिग्मा यहाँ कितना four pi capital R square. Total charge इन्होंने कहा कितना कहा है, Q है, ठीक है ना। तो अगर ये टोटल चार्ज Q है तो Q1 प्लस Q2 की जो वैल्यू है वो Q के बराबर है, उससे सिग्मा निकल आएगा। ठीक है, तो हम Q1 प्लस Q2 यानी क्या कर देंगे, Q बराबर यहाँ क्या मिलेगा सिग्मा, और यहाँ मिल जाएगा मुझे फोर पाई आर स्क्वायर और plus four pi capital R square. इससे हम क्या निकाल लेंगे, सिग्मा। जैसे ही सिग्मा निकल आएगा तो Q1 और Q2 की वैल्यू हम अपने आप निकाल लेंगे। अब ध्यान से देखना, इन्होंने कहा है सेंटर पर पोटेंशियल निकालना है, तो अगर मुझे पोटेंशियल निकालना है एट सेंटर तो हम जानते हैं पोटेंशियल एट सेंटर बराबर क्या लिख दोगे, K Q one by small R, K मतलब वही one upon four pi epsilon naught, और प्लस यहाँ कितना लिख देंगे K Q two by capital R. जो उनके अपने सरफेस पर पोटेंशियल होते हैं वही सेंटर पे होते हैं, तो K Q one by small R plus K Q two by capital R. अब तुम्हें क्या करना है, सिंपल सी बात है, Q1 और Q2 की वैल्यू पुट करनी है और sigma in the terms of Q रखना है और सॉल्व करके अपने आंसर तक पहुंचना है। देख रहे हैं Q1 Q2 सिग्मा की जो वैल्यू है वो in the terms of Q रखनी है, यानी सिंपल सी कैलकुलेशन करनी है और सॉल्व करके तुम देखोगे हम लोग इस आंसर तक पहुंच जाएंगे, one upon four pi epsilon naught ऐसे R plus R divide upon नीचे आ जाएगा कुछ हमारे पास R square plus R square, ठीक ना, इंटू क्यू। ठीक है, तो अगर आंसर चेक करेंगे तो ये वाला आंसर जो है ना थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है। ठीक है, तो अपना आंसर हो जाएगा थ्री। तो सिंपल क्वेश्चन है, क्लास में इस तरह के क्वेश्चन हम लोग बहुत करके रखते हैं। ठीक है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 14 में ध्यान से देखें, हमें रिएक्टेंस पता है Z कितना दे रखा है 100, ठीक है ना, ओम। फिर जो एसी सिग्नल है ना उसकी फ्रीक्वेंसी मालूम है F बराबर, गौर से देखो 1000 हर्ट्ज। नोट करते जा रहे हैं हम केवल। अब क्वेश्चन में यह कहा जा रहा है कि जो करंट है ना और जो वोल्टेज है, मतलब voltage leads the current by 45, तो self inductance of the coil L निकालना है। कहने का मतलब यह है कि अगर एंगल 45 है तो टेन फाइव बराबर हम लोग कैसे लिखा करते थे, X L by R inductive circuit में, ठीक है ना। और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, फाइव की 45, यानी ये बराबर हो जाएगा 1, क्योंकि 5 बराबर कितना है 45।
इसका मतलब है जो भी एक्सएल है वो आर के बराबर है, यानी आर और एक्सएल दोनों सेम होंगे तभी ऐसा होगा। अब अगर मैं इंपीडेंस की बात करूं, Z बराबर कितना होता है, under root R square plus XL square, यानी कि XL square plus XL square, ठीक है, तो ये बराबर कितना हो जाएगा, ठीक है ना, एक्सएल रूट टू। कहने का मतलब है मुझे Z पता है हंड्रेड, उससे एक्सएल निकल आएगा, और जो भी एक्सएल होता है ये बराबर कितना होता है, ओमेगा एल। ओमेगा मतलब हम जानते हैं two pi F, X L पता, एल निकालना है, तो एल बराबर कितना हो जाएगा, एक्सएल अपॉन ओमेगा। ध्यान से देखो कितना हो जाएगा, XL upon omega. Simple value put कर लो और सॉल्व करके एल की वैल्यू निकाल लो। तो जब हम एल की वैल्यू निकालेंगे तो कुछ one point one two five into ten to the power minus two henry आ जाएगा, ठीक है ना। और ये अपने ऑप्शन वन में गिवन है, तो वन आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। देख रहे हैं क्वेश्चन में जो वैल्यूज दे रखी थी वो हमने यहाँ पर लिखी है, केवल Z पता था, F पता था, ओमेगा हम जानते हैं कितना होता है टू पाई एफ, सिर्फ वैल्यू पुट करनी है। तो टेन फाइव बराबर एक्सएल बाय आर जो कि वन है, एक्सएल आर के बराबर है। Z क्या होता है, under root XL R square plus XL square, हमने आर की जगह एक्सएल कर दिया तो यहाँ पर एक्सएल रूट टू यानी एक्सएल निकल आएगा क्योंकि जेड पता है। जैसे ही एक्सएल निकाला बराबर ओमेगा एल, अब मुझे एल निकालना है जो कि एक्सएल अपॉन ओमेगा के बराबर है। अब सिर्फ वैल्यू पुट करनी थी, कैलकुलेशन करना था, सॉल्व करके आंसर निकालना था। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ध्यान से देखें, दो यूनिफॉर्म सर्कुलर डिस्क हैं, रोटेट कर रही हैं independently in the same direction around their common axis passing through centre. Moment of inertia और एंगुलर स्पीड पता है। तो पहले वाली डिस्क के लिए अगर मैं कह दूं moment of inertia I one बराबर, ध्यान से देखो क्वेश्चन में कितना है, पॉइंट वन के जी पर ए के जी मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसे ही आई टू मालूम है दूसरे वाले के लिए पॉइंट टू। एंगुलर स्पीड पहले वाले के लिए ओमेगा वन बराबर कितनी दे रखी है, दस रेडियन है ना पर सेकंड। ऐसी दूसरे वाले के लिए दे रखी है ओमेगा टू बराबर कितनी, फाइव रेडियन पर सेकंड। अब ध्यान से देखना, हमें निकालना है kinetic energy of combined system. तो अगर मुझे kinetic energy of combined system निकालनी है तो पहला काम देख रहे हैं, using conservation of angular momentum. Disc एक कॉमन एंगुलर स्पीड से रोटेट करेंगी, जो भी उनके बीच में फ्रिक्शन है वो उनकी वेलोसिटी को, एंगुलर वेलोसिटी को सेम कर देगा, ठीक है ना।
इंटरनल टॉर्क है, बाहर से कोई टॉर्क है नहीं, तो एक्सिस के अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। ध्यान से देखना, तो हम क्या लिखना होगा, I one omega one plus I two omega two बराबर, फिर बाद में I one plus I two into मान लिया फाइनल एंगुलर स्पीड ओमेगा है, ठीक है। इसका मतलब है यहां से ओमेगा निकल आएगा। तो अगर मैं I one I two omega one omega two की ऊपर से वैल्यू पुट कर लूं, सॉल्व करूं, तो सॉल्व करके तुम देखोगे आंसर आ जाएगा ट्वेंटी बाय थ्री और यहां मिलेगा मुझे रेडियन पर सेकेंड। अब अगर पूरे सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, के rotational kinetic energy of system बराबर कितना हो जाएगा, हाफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है I one plus I two, इसकी वैल्यू पुट कर देंगे into omega square. I one I two पता है, ओमेगा हमने कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम से निकाल लिया है। पूरे सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, सारी वैल्यू पुट कर दो, I one की, आई टू की और ओमेगा की। सॉल्व करके तुम देखोगे अपना आंसर आएगा ट्वेंटी बाय थ्री जूल, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा हमारे पास फोर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ध्यान से देखें, यहाँ स्मॉल पॉइंट मास है, कुछ चार्ज है उसके पास और उसको रिलीज किया जा रहा है, मतलब उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, u बराबर जीरो, ठीक है, from the edge of the table. Uniform electric field है, तो ध्यान से देखना, इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण उस पर इधर की तरफ फोर्स लगेगा क्यू ई और एम जी नीचे की तरफ लगेगा। इसका मतलब है जो रिजल्टेंट फोर्स होगा वो इस डायरेक्शन में आएगा, यानी कि एक्सेलरेशन इसी डायरेक्शन में आएगा, ठीक है ना। तो अगर जो भी रिजल्टेंट फोर्स है उस डायरेक्शन में अगर हम बात करेंगे तो मास इनटू एक्सेलरेशन। इसका मतलब है एक पार्टिकल जिसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है जीरो और वो ए एक्सेलरेशन, कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव करना चालू कर रहा है, तो जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है पार्टिकल उसी डायरेक्शन में मूव करेगा। तो कहने का ये मतलब है अगर पार्टिकल उसी डायरेक्शन में मूव करेगा और ये एक्स है और नीचे की तरफ वाई है, तो उसका जो पाथ है वो स्ट्रेट लाइन होगा एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में। इसका मतलब है अपना आंसर हो जाएगा फोर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसमें ध्यान से देखें, दस microfarad capacitor is fully charged, एक ten microfarad capacitor is fully charge to a potential difference fifty volt. तो इसका मतलब उस पर चार्ज कितना हो जाएगा, सी वन वी वन, वो फुली चार्ज है ऐसे करके, है ना। उसका कैपेसिटेंस अगर सी वन है और पोटेंशियल को मैंने वी वन कह दिया तो क्यू निकल आएगा। अब ध्यान से देखना, फिर कह रहे हैं after removing the source voltage it is connected to a uncharged capacitor. मतलब ये पहला वाला जो कैपेसिटर है सी वन, उसको हमने अब एक दूसरे अनचार्ज कैपेसिटर से कनेक्ट कर दिया ऐसे, ठीक है। तो यहाँ मान लो ये प्लस माइनस, ये सी वन है और ये सी टू है, जिस पर शुरुआत में कोई चार्ज नहीं है।
तो इस पूरे सिस्टम का जो पोटेंशियल डिफरेंस है ना वो हो गया है V, यानी कि 20 वोल्ट। तो अब अगर इसका जीरो है तो हमने मान लिया इसका V है, तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 20, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 20। इसका मतलब है अब इसी V की वैल्यू निकालनी है। तो V बराबर, शुरुआत में इस पर चार्ज था, इस पर कोई चार्ज नहीं था, तो क्या लिखोगे C1 V1 divide upon, ध्यान से देखना कॉमन पोटेंशियल निकालना है मुझे, तो टोटल चार्ज, फिर बाद में दोनों के पोटेंशियल सेम हो जाते थे, तो याद करो क्या लिखते थे हम लोग, C1 plus C two, यानी कि C1V plus C2V बराबर C1 V1। C1V इस पर चार्ज, C2V इस पर चार्ज, नेट चार्ज, तो C1V plus C2V बराबर C1 V1। अब बस वैल्यू पुट करनी है, तो C1 कितना दे रखा है, गौर से देखो क्वेश्चन में C1 की वैल्यू है 10 इंटू फिफ्टी डिवाइड अपॉन फिर 10 प्लस सी टू निकालना है, और V कितना है 20। अब सिंपल सी कैलकुलेशन से पता चलेगा कि C2 बराबर हमारा कितना जाएगा 15 माइक्रोफैरेड, और अगर ये 15 माइक्रोफैरेड है तो ये ऑप्शन हमारा हो जाएगा 2। देख रहे हैं, तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन, मतलब एक चार्ज कैपेसिटर एक अनचार्ज कैपेसिटर दोनों को कनेक्ट किया, कॉमन पोटेंशियल, और कॉमन पोटेंशियल निकाल करके हम लोगों ने उसकी वैल्यू पुट कर दी, तो C2 की वैल्यू निकल आएगी। ठीक है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 18, इसमें दे रखा है temperature of a metal wire is increase from zero degree Celsius to ten degree Celsius. तो लेंथ जो है ना वो 0.02% इंक्रीज हो जाती है, तो परसेंटेज चेंज निकालना है मास डेंसिटी में, यानी कि हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि delta L upon L into hundred, इस पूरे की जो वैल्यू है वो कितनी है 0.02, ठीक है ना, परसेंट। अब ध्यान से देखना, मास डेंसिटी मतलब रो, रो बराबर क्या होता है मास अपॉन वॉल्यूम, इसी में परसेंटेज चेंज निकालना है। ठीक है, मास कांस्टेंट होता है, वॉल्यूम बढ़ेगा, तो ध्यान से देखना यहाँ पर डेल्टा वी अपॉन वी अगर मैं देखूं तो बराबर कितना होता है, जैसे डेल्टा वी लिखते हैं हम लोग तो बराबर V into gamma into delta T, gamma होता है three alpha into delta T, यानी कि डेल्टा वी अपॉन वी की value three alpha into delta T के बराबर है। और डेल्टा एल अपॉन एल की अगर हम बात करें तो वो किसके बराबर है, अल्फा इंटू डेल्टा टी। इसका मतलब है कि अगर डेल्टा एल अपॉन एल की बात करते हैं, ध्यान से देखो, तो वो अल्फा इंटू डेल्टा टी के बराबर है, यानी कि डेल्टा वी अपॉन वी का वन थर्ड कर देंगे। ठीक है, बाद में वैल्यू पुट कर लेंगे। देखना जरा मुझे क्या निकालना है, delta rho upon rho into hundred percentage change, ठीक है, बराबर एम का delta M upon M into hundred. इसमें कोई परसेंटेज चेंज नहीं होगा क्योंकि मास में कोई चेंज नहीं होता। और v की जब हम बात करेंगे तो ये क्या लिखेंगे यहाँ पर, plus delta V upon V into hundred.
मुझे डेल्टा रो अपॉन रो निकालना है, ध्यान से देखो। अब डेल्टा वी अपॉन वी बराबर कितने टाइम्स है, 3 delta L upon L. Actual में percentage change in its mass density में, तो अब डेल्टा वी अपॉन वी का मतलब हम समझ गए, क्या लिखोगे यहाँ पर 3, और फिर delta L upon L into hundred, तो यहाँ कितना है delta L upon L into hundred. अब delta L upon L point two percent दे रखा था, इसका मतलब है अपना आंसर कितना आ जाएगा पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट। तो delta rho upon rho percentage change in mass density बराबर आ जाएगी पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 19, ये प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है ना। Direction of electric field and magnetic field vectors पता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ना वो है के कैप, यानी यूनिट वेक्टर, इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है। और जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है ना वो दी हुई है, तो मैं बी कैप निकाल लेता हूँ। ये ई कैप इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, ठीक है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमने मान लिया बी कैप, वो किसके बराबर है two I minus two J इस डायरेक्शन में, तो ऐसे लिखेंगे two I minus two J B vector, और फिर इसी के मैग्नीट्यूड से हम डिवाइड कर दें। तो जैसे हम इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करेंगे कितना मिल जाएगा मुझे, ठीक है ना, टू रूट टू। इसको अगर सॉल्व करोगे तो आ जाएगा हमारे पास I cap minus J cap divide by root two. ये हो गया हमारा बी कैप, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन। ये हो गई इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन। तो डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन क्या होता है हम जानते हैं, सी कैप बराबर क्या लिखेंगे हम लोग, ई क्रॉस बी। तो इसका मतलब है E cap cross B cap. तो ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन है, देख रहे हैं ना, डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के चलने की डायरेक्शन। अब सिंपल ई पता ही है तुम्हें कितना, K cap cross B cap यानी यूनिट वेक्टर कितना दे रखा है, I cap minus J cap divide by root two, ठीक है। अब बस इसी को सॉल्व कर लो। जब सॉल्व करेंगे तो सिंपल क्रॉस प्रोडक्ट हम लोग जानते ही हैं, सॉल्व करके अपने आंसर तक पहुंचेंगे तो हमारा आएगा वन अपॉन रूट टू और यहाँ मिलेगा I cap plus J cap, simple cross product, यानी कि अपना आंसर हो जाएगा हमारे पास वन, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन था कि डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन क्या होता है, ई क्रॉस बी की डायरेक्शन में। तो हमने दोनों ई और बी की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर निकाल लिए और फिर यूनिट वेक्टर निकाल करके सी कैप की डायरेक्शन, मतलब सी कैप मतलब यूनिट वेक्टर इस प्लेन के परपेंडिकुलर निकाल लिया, ठीक है ना। मैं इस प्लेन पर ई क्रॉस बी की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर निकाल लिया, वही डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन होती है। क्वेश्चन नंबर 20, इसमें है क्या, एक पार्टिकल है जिसकी वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी का 5 टाइम्स है। तो लैम्डा पी यानी पार्टिकल की velocity, ratio of de Broglie wavelength of particle to that of electron यानी लैम्डा ई, इसका रेशियो मालूम है हमें कितना है, 1.874 into ten to the power minus four. मुझे क्या निकालना है, मास ऑफ पार्टिकल। ठीक है, क्वेश्चन में वीपी यानी पार्टिकल की वेलोसिटी 5 टाइम्स है इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी। हम जानते हैं लैम्डा बराबर क्या होता है, H upon M V, de Broglie wavelength. तो अगर मैं पार्टिकल की डी ब्रोगली वेवलेंथ और इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली वेवलेंथ की बात करूं, बराबर कितना हो जाएगा, ध्यान से देखें, यहाँ हो जाएगा एम ई और इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी ऐसे करके डिवाइड अपॉन, ठीक है ना, एम वी नीचे, और यहाँ पर मुझे मिलेगा पार्टिकल का मास और पार्टिकल की वेलोसिटी बराबर, ध्यान से देखना, यहाँ मुझे मिलेगा एम ई अपॉन, तो V E upon V five, A V E upon V P, तो V E upon V P की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन बाय फाइव। तो यहाँ हो जाएगा मास ऑफ पार्टिकल और इंटू वन बाय फाइव। मुझे ये रेशियो दे रखा है, ठीक है ना, यानी कि बराबर कितना, 1.874 into ten the power minus four. Electron का मास पता होता है और हमें निकालना क्या है, पार्टिकल का मास निकालना है, एम पी। तो इसका मतलब है एम पी को उधर ले आओ, बाकी सबको उधर ले आओ, तो मास ऑफ पार्टिकल बराबर कितना आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन का मास पता है हम लोगों को कितना, 9.3 into ten the power minus thirty one K G, ठीक है, डिवाइड अपॉन एम पी निकालना था तो 5 इंटू यहाँ 1.874 into ten the power minus four. Simple solve कर लो और सॉल्व करके हम अपने आंसर तक पहुंच जाएंगे। कुछ 9.7 into ten to the power minus twenty eight K G. तो देख रहे हैं सिंपली ये वाला क्वेश्चन भी डी ब्रोगली वेवलेंथ पर बेस्ड था, जो कि बहुत आसान है। ठीक है, तो अपना आंसर हो जाएगा यहाँ पर 4। क्वेश्चन नंबर 21, इसमें एक आइडियल सेल है of E M F 10 volt is connected to connected in circuit shown in figure, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। सारे रेजिस्टेंस 2 ओम के हैं। ठीक है, फिर उन्होंने कहा है potential difference across capacitor when it is fully charged. जब ये फुली चार्ज होगा तो कैपेसिटर वाली जो ब्रांच है उसमें कोई करंट पास नहीं होगी। इसका मतलब जो करंट है वो बाकी के रेजिस्टेंस में होगी लेकिन कैपेसिटर वाली ब्रांच में नहीं होगी। इसका मतलब उस ब्रांच को मैंने हटा दिया, सर्किट को रिस्ट्रक्चर कर दिया। ध्यान से देखें इस फिगर में सर्किट को रिस्ट्रक्चर कर दिया। यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है इस वाली ब्रांच को मैंने हटा दिया क्योंकि उसमें कोई करंट नहीं है। तो अब ध्यान से देखना, इस बैटरी से कितनी करंट निकलेगी पहले हमें वो निकालना है। मुझे निकालना है जहां पर कैपेसिटर कनेक्ट था ना, इस वाली ब्रांच में, उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस। तो कैपेसिटर वाली ब्रांच में जो रेजिस्टेंस है उसके अक्रॉस कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा। इसका मतलब है कि अगर मैं ए से सी तक पहुंचूंगा, क्योंकि ए से सी के बीच में यहाँ पर जो कैपेसिटर और रेजिस्टेंस है वो मैंने हटा दिया है, मैं ए से बी आऊँगा, बी से सी जाऊंगा, मतलब इन दोनों ब्रांच में करंट पता चल जाए तो ए और सी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पता चल जाएगा। ठीक है, तो ध्यान से देखें जरा, ये टू ओम है, ये टू ओम है, यानी कि इन दोनों में तो करंट सेम होगी, करंट इधर जानी नहीं है। इसका मतलब ये सीरीज में हो गए, तो अगर ये सीरीज में है फोर तो वो टू के साथ पैरेलल, इसका मतलब है four into two upon four plus two, देख रहे हैं ना, four into two upon four plus two, और ये जो वैल्यू है वो इस टू के साथ सीरीज में हो गई तो प्लस टू, यानी आर इक्विवेलेंट निकाल लिया हम लोगों ने। ध्यान से देख रहे हैं, four into two upon four plus two plus two, तो जो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आएगी हमारे पास वो आ जाएगी इसको सॉल्व करने पर टेन बाय थ्री ओम। ठीक है, अब ये आर इक्विवेलेंट आ गया, तो अगर आर इक्विवेलेंट इतना है तो सर्किट में जो करंट है आई बराबर वो कितनी आ जाएगी, ten divide upon ten by three, यानी कि थ्री एम्पियर। अब जो सेल से थ्री एम्पियर की करंट निकल रही है उसे दो हिस्सों में डिवाइड कर दोगे, एक इस वाले पोर्शन में और एक इस वाले पोर्शन में। तो करंट डिस्ट्रीब्यूशन से समझ में आएगा, जैसे ना यहाँ आई वन है, ये आर वन है, यहाँ आई टू है, ये are to है, तो I one are one बराबर आई टू are to होता है, या I one बराबर I into R two upon R one plus R two, इस तरह के फॉर्मूले यूज करते हैं। तो ऊपर वाली ब्रांच रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो करंट कम होगी, तो अगर मैं करंट की कैलकुलेशन करूंगा तो यहाँ आएगा वन एम्पियर, टोटल थ्री एम्पियर थी और यहाँ आ जाएगा टू एम्पियर। यहाँ पर इस तरह से वन एम्पियर, ये प्लस माइनस आएगा और ये टू एम्पियर दोनों फिर यहाँ जुड़ जाएंगे प्लस माइनस, कितनी आ जाएगी यहाँ पर थ्री एम्पियर। अब मुझे ए और सी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, कितना आ जाएगा, ध्यान से देखना, वी ए नीचे बढ़ोगे प्लस माइनस यानी कि minus two into one two हो गया, फिर आगे बढ़ेंगे प्लस माइनस यानी कि माइनस टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स हो गया बराबर V C. So V A minus V C बराबर कितना आ जाएगा एट वोल्ट। इसका मतलब है कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू होगी एट वोल्ट। ठीक है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ध्यान से देखें, इसमें एक लाइट रे है जो सॉलिड ग्लास स्फीयर के अंदर इंटर कर रही है, है ना, सिक्सटी डिग्री एंगल पर। तो ये स्फीयर बना दिया मैंने और इस स्फीयर के अंदर इंटर कर रही है। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्वेश्चन में गिवन है रूट थ्री, और जो रे है ना वो कितने एंगल पे जा रही है, सिक्सटी डिग्री पर, ऐसे।
बाहर एयर है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना मालूम है, वन। ऑब्वियस है ये वाली जो रे है नॉर्मल की तरफ बेंड होगी, यहाँ पहुंचेगी, ये सेंटर है, फिर मैंने एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ये वाला एंगल निकाल लें, फिर हम ये वाला एंगल निकाल लेंगे, क्योंकि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम होगा, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर है, रेडियस है, ये सेंटर है। ये कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखना, वन इंटू साइन सिक्सटी बराबर root three into sine R. R निकालना था मुझे, ये वाला एंगल मैंने मान लिया आर है। अब ध्यान से देखना, साइन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री बाय टू, तो साइन आर की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वन बाय टू, यानी कि आर आ जाएगा हमारे पास थर्टी डिग्री। तो अगर आर थर्टी डिग्री है, ध्यान से देखो ये वाला एंगल थर्टी डिग्री, तो फिर ये वाला एंगल भी थर्टी डिग्री होगा। अब रे जब बाहर निकलेगी ना रूट थ्री से फिर से एयर में, इसका मतलब नॉर्मल के साथ जो एंगल यहां पर बन रहा था वही एंगल यहां पर बनेगा, सेम ऐसे बाहर निकाल दो, और ये वाला एंगल कितना हो जाएगा सिक्सटी डिग्री। और एक रे जो यहां से रिफ्लेक्ट हो रही है, गौर से देखो, ray is both reflected and refracted, तो यहां से जो रिफ्लेक्ट हो रही है, सिंपल सी बात है ऐसे, उसका ये वाला एंगल कितना हो जाएगा थर्टी डिग्री। मुझे क्या निकालना है, angle between the reflected and refracted rays, means ये वाला एंगल निकालना है। ध्यान से देखें ये एंगल कितना है थर्टी, ये बिल्कुल सीधी सीधी लाइन है, इन तीनों का समेशन हम जानते हैं वन एट्टी होना चाहिए ऐसे। तो ये थर्टी प्लस ये वाला एंगल कितना मान लिया हमने अल्फा, तो ये अल्फा प्लस ये वाला एंगल कितना है सिक्सटी डिग्री, और ये सब मिलकर के कितने हैं वन एट्टी डिग्री। हमें क्या निकालना है अल्फा। ध्यान से देखो सिक्सटी प्लस थर्टी नाइन्टी, तो वन एट्टी माइनस नाइन्टी यानी कि नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो अल्फा की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास नाइन्टी डिग्री। इन्होंने वही पूछा था, डिग्री में अपना आंसर बताना है, तो आंसर नाइन्टी हो जाएगा। आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में ध्यान से देखें, particle of mass M move कर रहा है एक्स डायरेक्शन में यू वेलोसिटी से, कोलाइड करता है टेन एम मास जो रेस्ट पर है, ठीक है, और फिर मूव करता है with half of its initial kinetic energy. तो फिगर बना हुआ है और कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, साइन थीटा वन, ध्यान से देखो, बराबर under root N sine theta two, और मुझे एन की वैल्यू पता लगानी है, ठीक है। तो क्वेश्चन में अगर बहुत ध्यान से देखें तो जो एम मास है जब टकरा रहा है यहां पर, और टेन एम मास इधर की तरफ आ रहा है, हमने मान लिया इसकी वेलोसिटी हो गई you one, हॉरिजॉन्टल से एंगल ये दे रखा है थीटा वन, ठीक है, और ये कितना है थीटा टू। अब अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन की बात करूं तो वर्टिकल डायरेक्शन में कोई मोमेंटम नहीं था, इसकी वेलोसिटी कितनी थी, u, तो वर्टिकल डायरेक्शन में मोमेंटम क्या रहेगा, कंजर्व। तो मैं क्या लिखूंगा यहां पर, m u one sine theta one बराबर दूसरा वाला पार्टिकल, उसका मास कितना है टेन, तो टेन एम, ठीक है ना, वेलोसिटी कितनी मान ली हमने you to, you to, और यहां मिलेगा sine theta two. Equation number one. ये कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम है अलोंग वाई डायरेक्शन। अगर मैं इसको कह दूं एक्स डायरेक्शन है और इसको कह दूं वाई डायरेक्शन है। आफ्टर कोलिजन मैंने फिगर बनाया हुआ है। पहला वाला पार्टिकल एम मास का you one velocity से थीटा वन एंगल पे जा रहा है और टेन एम का जो है ना थीटा टू एंगल पर you to velocity से जा रहा है। अब क्वेश्चन ने क्या कहा है कि जो काइनेटिक एनर्जी है ना पहले वाले पार्टिकल की, वो आधी रह जाती है, half of its initial kinetic energy. तो अगर काइनेटिक एनर्जी आधी हो गई तो इसका मतलब हो गया कि अब half m u one square, ये जो भी है ये वैल्यू किसके बराबर है, ध्यान से देखना, half of initial kinetic energy, यानी कि हाफ और फिर हाफ एम यू स्क्वायर। इसका मतलब है you one की जो वैल्यू है वो बराबर आ जाएगी हमारे पास u by root two. Equation number second. अब एक और कहानी दी हुई है, ध्यान से देखना। कोलिजन कैसा है, इलास्टिक, इट कोलाइड्स इलास्टिकली। तो अगर इलास्टिक कोलिजन है तो जस्ट बिफोर कोलिजन जो टोटल काइनेटिक एनर्जी है और जस्ट आफ्टर कोलिजन जो टोटल काइनेटिक एनर्जी है वो बराबर होनी चाहिए। बराबर कर दो, just before collision kinetic energy कितनी है, हाफ एम यू स्क्वायर, दूसरा वाला पार्टिकल रेस्ट पे था, बराबर। बाद में कितनी काइनेटिक एनर्जी है, half m u one square plus half mass कितना टेन एम और स्पीड कितनी है उसकी you to square. You one की वैल्यू पता है in the terms of u, u two निकाल लेंगे, यानी कि ये इक्वेशन नंबर थर्ड है और इसमें हम you one की वैल्यू पुट करेंगे तो you to की वैल्यू निकल आएगी। तो थोड़ी सी कैलकुलेशन करना, देखोगे you to की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास u by under root twenty. ठीक है, तो अगर you to निकल आया तो अब you one और you to की वैल्यू यहां पुट कर दो। M तो गायब ही हो चुका था, जैसे ही हम you one और you to की वैल्यू पुट करेंगे, you one कितना था, सिंपल सी बात है u by root two, तो मैं कैसे लिखूंगा u by root two और यहाँ मिलेगा मुझे साइन थीटा वन, ठीक है ना, बराबर यहाँ कितना है टेन, एम तो गायब ही हो चुका था, you to की जगह u by under root twenty into sine theta two. देख रहे हैं ये वाली एक्सप्रेशन यहाँ पर आ गई, ठीक है ना, सब कुछ कैंसिल हो जाएगा और सॉल्व करके देखोगे तो साइन थीटा वन की जो वैल्यू है वो आ जाएगी हमारे पास ऐसे, ध्यान से देखो, साइन थीटा वन बराबर यहाँ कितना आ जाएगा under root ten sine theta two. इसका मतलब है जो स्मॉल एन है जो क्वेश्चन में लिखा हुआ था ये वाला, उसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास एन बराबर टेन।
यानी सिंपल सा क्वेश्चन था। पहला, वाई डायरेक्शन में मोमेंटम कंजर्वेशन से जो रिलेशन लिखी हुई है उसी रिलेशन में वैल्यू पुट करनी है। काइनेटिक एनर्जी आधी रह गई, उससे यू वन निकला। Total kinetic energy before collision after collision बराबर है क्योंकि कोलिजन इलास्टिक है, उससे हमने यू टू निकाला, फिर you one you to की वैल्यू पुट करके सिंपल कैलकुलेट किया और स्मॉल एन की वैल्यू निकाल ली। ठीक है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 24, इसमें एक स्क्वायर शेप्ड होल है, साइड एल बराबर ए बाई टू, इसे हमने बाहर निकाल लिया है डिस्क से जिसकी रेडियस ए दे रखी थी, ठीक है ना। और इसका जो सेंटर है स्क्वायर शेप्ड होल का वो डी बराबर कितना है, A by two from centre O. तो हमें पता लगाना है distance of centre of mass of remaining portion from O, मतलब कंप्लीट डिस्क के सेंटर से सेंटर ऑफ मास की लोकेशन निकालनी है। वो दोनों दे रखी है माइनस ए बाई एक्स, हमें एक्स इंटीजर पुट करना है। फिगर दिख रहा है हम लोगों को, ध्यान से देखना। अगर मैं बीच का जो गैप है उसमें प्लस सिग्मा और माइनस सिग्मा मास भर दूं तो इसका मतलब है वहां कोई मास नहीं है। जैसे प्लस सिग्मा भरूंगा तो कंप्लीट डिस्क मिल जाएगी, और माइनस सिग्मा इसका मतलब है छोटा सा जो होल है वो मैंने मान लिया नेगेटिव मास का है। और अब हमें क्या निकालना है, XCM, location of centre of mass बराबर कितना हो जाएगा, पूरी डिस्क का सेंटर ऑफ मास यानी कि सिग्मा इंटू ए स्क्वायर, ये मास हो गया, और उसका सेंटर ऑफ मास तो ओरिजिन ही आएगा। दूसरा जो माइनस सिग्मा है उसके करस्पॉन्डिंग क्या लिखेंगे, माइनस सिग्मा, और जो स्क्वायर दिख रहा है ना उसी का मास कितना हो जाएगा, उसकी रेडियस दे रखी है एल स्क्वायर, मतलब रेडियस कर रहे हैं, साइड दे रखी है एल, तो एल कितना है ए बाई टू, तो हमें क्या मिलेगा ए बाई टू का स्क्वायर, गौर से देखो, ठीक है ना, ए बाई टू का स्क्वायर, और डिस्टेंस कितनी है डी, डी कितना है ए बाई टू। तो ये हो गया एम टू और distance of centre of square from O divide upon total mass, मतलब वही है M one X one plus M two X two, M two negative है, डिवाइड अपॉन नीचे कितना हो जाएगा सिग्मा इंटू, ठीक ना, ये sigma into pi A square, तो sigma into pi A square disc है ना, फिर माइनस सिग्मा यहां पर वही ए बाई टू का स्क्वायर, सिंपल। अब इसी को सॉल्व करेंगे तो एक्सीएम की वैल्यू आ जाएगी। तो ये जो भी एक्सीएम आ रहा है ना ये कुछ इस तरह से आएगा, ध्यान से देखें, माइनस ए अपॉन टू और यहाँ मिलेगा फोर पाई माइनस वन। अगर इसको मैं जो गिवन कंडीशन है उससे कंपेयर करूं माइनस ए बाई एक्स, तो जो भी है माइनस ए बाई एक्स यानी एक्स की जो वैल्यू है वो किसके बराबर है, गौर से देखो एट पाई माइनस टू के, एट पाई माइनस टू। अगर इसको सॉल्व करोगे एट पाई माइनस टू को तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट वन टू यानी ट्वेंटी थ्री, नियरेस्ट इंटीजर अगर निकालना है एक्स तो अपना आंसर कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। बस यही आंसर है।
तो देख रहे हैं कोई मुश्किल काम नहीं था, बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन था। जनरली सर्कुलर होल करते थे, इस बार इन्होंने एक स्क्वायर होल कर दिया और सेंटर ऑफ मास की लोकेशन निकाल ली। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 25, इसमें एक वायर है जिसकी डेंसिटी हमें पता है, रो बराबर कितना, nine into ten the power minus three K G per centimetre cube, ठीक है। इसको इन्होंने एक मीटर के बीच की ऐसे करके मतलब वायर को स्ट्रेच कर रखा हुआ है। यहाँ पर लेंथ कितनी है, एल बराबर वन मीटर, ठीक है। Resulting strain in the wire, strain का मतलब होता है change in length upon original length. इसका जो रेशियो दे रखा है वो रिजल्टिंग स्ट्रेन जो दे रखा है वह है 4.9 into ten to the power minus four, ठीक है। Lowest frequency of transverse vibration in the wire निकालना है, तो लोवेस्ट फ्रीक्वेंसी का मतलब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी निकालनी है, और फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होती है, एफ नॉट बराबर ऐसे लिखते थे हम लोग one upon two L under root T by mu. Mu का मतलब होता है रो इंटू ए, जहां ए होता है area of cross section, T होती है उस वायर में टेंशन, ठीक है। अब ध्यान से देखना, तो कहने का मतलब यह है कि हमें निकालना है एफ नॉट फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, यही होती है लोएस्ट फ्रीक्वेंसी। अब ये कैसे निकालें, तो लेंथ तो पता ही है मुझे वन मीटर, इसमें टेंशन, इसके लिए इन्होंने क्या कहा है कि जो यंग मॉडुलस है ना इस वायर के लिए वाई, तो वाई बराबर क्या होता है, याद करो, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन बराबर, स्ट्रेस का मतलब क्या होता है, जो भी टेंशन है डिवाइड अपॉन एरिया, नीचे क्या मिलेगा मुझे, स्ट्रेन। इसका मतलब हुआ कि जो T अपॉन ए की वैल्यू है स्ट्रेस की, T अपॉन ए डायरेक्ट, वो क्या मिल जाएगा, Y इंटू स्ट्रेन। तो T अपॉन ए बराबर आ जाएगा हमारे पास Y इंटू स्ट्रेन। तो ये हो गया हमारा स्ट्रेस। रो ये पता ही है, ध्यान से देखो, T अपॉन ए इसकी जगह क्या लिख देंगे, Y इंटू स्ट्रेन। इसका मतलब है अब हमारे पास फॉर्मूला बनेगा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का, यानी लोवेस्ट फ्रीक्वेंसी का, एफ नॉट बराबर one upon two L under root T upon A की जगह क्या लिखेंगे, Y इंटू स्ट्रेन, ध्यान से देखो, और डिवाइड अपॉन रो। सारी वैल्यूज पता है मुझे, रो पता है क्वेश्चन में, वाई पता है, ठीक है ना, जो डेंसिटी है वो केजी पर सेंटीमीटर क्यूब में है, उसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर लेना, सारी वैल्यू पुट कर देना, ठीक है ना। जैसे हम इसमें सारी वैल्यूज पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे, स्ट्रेन दे रखा है, देख रहे हैं, रो दे रखा है, वाई दे रखा है, एल दे रखा है। सॉल्व करने पर कैलकुलेशन के बाद ये जो वैल्यू आती है ये आती है 35 हर्ट्ज, यानी कि थोड़ी सी कैलकुलेशन तो करनी ही पड़ेगी। तो ये भी आसान क्वेश्चन है, जनरली इस तरह के क्वेश्चन हम लोग क्लास में डील करते हैं। तो ओवरऑल अगर देखोगे तो ये मुश्किल नहीं है, हाँ थोड़ी सी कैलकुलेशन तो हमें करनी पड़ेगी। तो इस तरह से इस सेट के सारे के सारे 25 क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस कर लिए।